Hello everyone, welcome back to the channel. Financial accounting में हम लोगों ने एक चैप्टर स्टार्ट किया था जॉइंट वेंचर। पिछले क्लास में हम लोगों ने जॉइंट वेंचर का मीनिंग यानी बेसिक कॉन्सेप्ट डिटेल में समझा था। जॉइंट वेंचर के एडवांटेजेस पर हम लोगों ने बात किया था और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को हम लोगों ने डिटेल में समझा था। उसी क्लास को आज हम लोग आगे लेकर चलेंगे। आज हम लोग जॉइंट वेंचर और कंसाइनमेंट के बीच के डिफरेंस को समझेंगे, जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप के बीच में का डिफरेंस को समझेंगे, जर्नल एंट्री करेंगे, अकाउंट बनाना सीखेंगे और भी बहुत कुछ आज हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's begin. तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज हम लोग जो टॉपिक कवर करने वाले हैं उसमें सबसे पहले तो हम लोग जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप के बीच का डिफरेंस देखेंगे, फिर जॉइंट वेंचर और कंसाइनमेंट के बीच का डिफरेंस को हम लोग समझेंगे, जॉइंट वेंचर का टाइप्स यानी काइंड्स, कितने तरह के जॉइंट वेंचर है इस पर बात करेंगे, नेसेसरी अकाउंट्स कौन से ओपन करने होते हैं और जर्नल एंट्री हम लोग टाइप वन का करेंगे। चार टाइप है, चारों अलग अलग टाइप का हम लोग अलग अलग लेक्चर में करेंगे, अलग अलग दिन करेंगे। तो सबसे पहले तो डिफरेंस बिटवीन जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप। तो देखिए जॉइंट वेंचर जो है मैं शॉर्ट में बता दूं, ये अल्प समय के लिए यानी कुछ टाइम के लिए बनाया जाता है, इसका टाइम फिक्स नहीं होता है, एक मोटिव होता है। कुछ लोग मिल करके बिजनेस स्टार्ट करते हैं, जब उनका मोटिव फुलफिल हो जाता है तो बिजनेस को ब्रेक डाउन कर देते हैं, बिजनेस को वाइंड अप कर देते हैं और फिर अपने अपने घर चल देते हैं पैसा वगैरह प्रॉफिट वगैरह लेकर के। पार्टनरशिप क्या है? पार्टनरशिप को करने का एक बिजनेस करने का एक मोटिव होता है, लोग बीच में आपस में मिलकर पार्टनरशिप का बिजनेस करते हैं और ये अकॉर्डिंग टू 1932 एक्ट जो है वो पार्टनरशिप का बिजनेस चलता है, प्रॉफिट को आपस में गिवन रेशियो में शेयर करते हैं। दोनों कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग अलग है। इनके जो मेन जो डिफरेंस है वो कुछ बेसिस पर अभी हम लोग बात करते हैं। सबसे पहला है मीनिंग। मीनिंग क्या है जॉइंट वेंचर का? तो ये दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर के एक साथ बिजनेस करते हैं और कंबाइंड बिजनेस करते हैं, रिस्क को कंबाइंड ये आपस में शेयर करते हैं, रिस्क को बेयर करते हैं मिल करके। इस तरह का जो बिजनेस है इसको हम लोग बोलते हैं जॉइंट वेंचर। पार्टनरशिप का जो बिजनेस है ये अकॉर्डिंग टू पार्टनरशिप एक्ट 1932 जो है ये क्या होता है कि प्रॉफिट को जो है पार्टनर्स आपस में गिवन रेशियो में शेयर कर लेते हैं। बिजनेस को मैनेज ये सारे लोग मिलकर करते हैं या कुछ लोग इन सब के बदले में इनके बिहाफ में मिलकर के बिजनेस को रेगुलेट, ऑपरेट एंड कंट्रोल करते हैं। दूसरा है नंबर ऑफ पर्सन्स। इसमें आप जानते हैं कि मिनिमम जॉइंट वेंचर में मिनिमम जो है ये टू पर्सन्स होने चाहिए और मैक्सिमम नंबर के लिए जो है कोई रिस्ट्रिक्शन या कोई लिमिट वगैरह नहीं है। पार्टनरशिप में जो है कम से कम दो पार्टनर होना चाहिए और मैक्सिमम जो है वो आपका 50 पार्टनर्स होना चाहिए।
नेम ऑफ द फर्म, यहाँ जो है जॉइंट वेंचर का जो फर्म है, जो बिजनेस है, इसका कोई नाम नहीं होता है, जबकि पार्टनरशिप फर्म का कोई एक पर्टिकुलर नाम होता है। स्टेबिलिटी का अगर हम लोग बात करें तो ये टेम्पररी पार्टनरशिप होता है एक तरह का, और जैसे ही इनका स्पेसिफिक पर्पस कंप्लीट हो जाता है, on the completion of their specific purpose, तो joint venture come to end, बंद हो जाता है। पार्टनरशिप क्या है, ये कंटिन्यू चलते रहता है till the partner business continues its existence, जब तक चल रहा है तब तक बिजनेस चलता ही रहता है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो जॉइंट वेंचर का ऐसा कोई पर्टिकुलर एक्ट नहीं है, तो फिर रजिस्ट्रेशन भी नहीं होता है, कंपलसरी नहीं है रजिस्ट्रेशन कराना। लेकिन यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है, इस कंपलसरी रजिस्ट्रेशन जो है यहाँ कंपलसरी तो नहीं है, लेकिन यहाँ लिखा है कंपलसरी है। Status of minor, joint venture में जो है माइनर is void, यानी इलीगल है। माइनर को आप जॉइंट वेंचर का पार्टनर हिस्सा नहीं बना सकते हैं। यहाँ आप माइनर को जो है पार्टनर बना यहाँ जो है आप माइनर को पार्टनर बना सकते हैं प्रॉफिट शेयरिंग में, लेकिन उसको बिजनेस का कोई अगर सीक्रेट है तो उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, जो डॉक्यूमेंट्स है, उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं माइनर पार्टनर के बीच में। हाँ, जब वो मेजर हो जाए, सीनियर हो जाए, तब उसके बीच में जो है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और डिस्क्लोज भी कर सकते हैं। ऑब्जेक्ट्स यानी उद्देश्य क्या है, जॉइंट वेंचर करने का जो एक मोटिव है वो बस एक बिजनेस वेंचर करने का मोटिव होता है, और ये जो है इसे कई ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। पार्टनरशिप बिजनेस को चलाना है, रन करना है, इसलिए पार्टनरशिप फर्म फॉर्म किया जाता है। रिस्ट्रिक्शंस, जॉइंट वेंचर में जो पार्टनर लोग आपस में जो होते हैं उनको को वेंचरर बोलते हैं। जैसे पांच पार्टनर अगर है तो सारे पांचों आपस में को वेंचरर को वेंचर कहेंगे। पार्टनरशिप के बिजनेस में पार्टनर कहते हैं। तो रिस्ट्रिक्शन का बात कर रहे हैं, the co venturers of a joint venture can also conduct the business similar to joint co joint venturers business. तो जॉइंट वेंचर के जो को वेंचरर्स हैं वो अपना बिजनेस कर सकते हैं, दूसरे का भी बिजनेस कर सकते हैं, दूसरा भी कोई जॉइंट वेंचर कर सकते हैं। लेकिन पार्टनरशिप के जो पार्टनर्स हैं can not run an individual business similar to partnership business. यानी पार्टनरशिप बिजनेस के जो पार्टनर्स हैं वो इस फर्म के अलावा दूसरा कोई पार्टनरशिप का बिजनेस या इंडिविजुअल बिजनेस नहीं कर सकते हैं। लेकिन जॉइंट वेंचर के जो को वेंचरर्स हैं वो इस बिजनेस के साथ साथ दूसरा कोई भी बिजनेस कर सकते हैं। पीरियड्स का बात करें तो इनका कोई लिमिटेड पीरियड या टाइम जो है वो generally fixed, that's the upon the time work is over. कोई फिक्स टाइम नहीं होता है, लिमिटेड टाइम वगैरह नहीं होता है। हाँ, on the completion of the work और द जॉब, जैसे ही और द मोटिव, जैसे ही उनका काम कंप्लीट हो गया, जैसे उनको एक अपार्टमेंट बनाना था टेंथ फ्लोर का ऑन अ पर्टिकुलर प्लेस, और वो जैसे ही अपार्टमेंट बनकर कंप्लीट हो गया तो फिर ये वाइंड अप कर देंगे फर्म को।
जॉइंट वेंचर को बंद कर देंगे। The time period continues till the business is maintained. जैसे पार्टनरशिप फर्म मान लिया जाए पचास साल के लिए बनाया गया है, थर्टी इयर्स ट्वेंटी इयर्स के लिए, तब तक पार्टनरशिप फर्म का बिजनेस चलता रहेगा। या इनका अगर कोई पर्टिकुलर मोटिव है, ड्यूरेशन है, तो तब तक के लिए जो है पार्टनरशिप फर्म आपका रन करेगा, चलता रहेगा continually. Distribution of profit, joint venture में जो है प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होता है पार्टनर्स में after the completion of the business. Joint venture में अल्प समय के लिए यानी कम समय के लिए, शॉर्ट पीरियड के लिए बिजनेस होता है, तो जैसे ही काम खत्म हो जाता है on the completion of the work, तब जाकर के जॉइंट वेंचर का प्रॉफिट जो है डिस्ट्रीब्यूट होता है। लेकिन जॉइंट वेंचर का बिजनेस मान लिया जाए कि वो जो काम है, जो ऑब्जेक्ट है, जो टास्क है, जो वर्क है, मान लिया वो साढ़े तीन चार साल पाँच साल का अगर चल रहा हो मान लो, तो वो हर एक साल के complete complete completion of the particular financial year वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे और प्रॉफिट आपस में डिस्ट्रीब्यूट करते रहेंगे। जनरली लेकिन देखा जाता है कि जॉइंट वेंचर का बिजनेस जब कंप्लीट हो जाता है, वर्क कंप्लीट हो जाता है, तभी ये प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं। पार्टनरशिप के बिजनेस में जो ये फाइनेंशियल ईयर को फॉलो करते हैं और हर साल at the end of the financial year they calculate profit and distribute among the given ratio और इक्वल। अब इम्प्लाइड अथॉरिटी, अथॉरिटी का बात करें तो principle of the implied authority is not applied among the co-venturers. Co-venturers पर जो है कोई भी प्रिंसिपल, कोई भी सिद्धांत, रूल, रेगुलेशन जॉइंट वेंचर का अप्लाई नहीं किया जाता है, क्योंकि ऐसा कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। यहाँ पर जो है पार्टनर्स पर जो है principle of authority is applied on partners. Partners पर जो है रूल रेगुलेशन को है अप्लाई किया जाता है और इसका जो एक लिस्ट होता है जिसको हम लोग पार्टनरशिप डीड बोलते हैं, फर्म को कैसे ऑपरेट करना है, रेगुलेट करना है, कंट्रोल करना है, मैनेजमेंट को कैसे सर्कुलेट करना है, ये पहले रूल बना लिया जाता है। रूल के अकॉर्डिंग पार्टनरशिप फर्म काम करती है, पार्टनर्स चलते हैं। नेम ऑफ द पार्टनर्स, यहाँ the co partners is a joint venture are known as a co venturer. यहाँ जो पार्टनर होते हैं उसको को वेंचरर बोलते हैं, यहाँ जो भी पार्टनर्स होते हैं उसको हम लोग पार्टनर बोलते हैं। System of accounting, the accounting of the joint venture is based on cash system. ये कैश सिस्टम पर बेस्ड होता है क्योंकि कुछ दिनों का बिजनेस होता है। ये based on cash and credit system in detail form, क्योंकि वो बिजनेस है। डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट, प्रॉफिट कब कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। Specific joint venture, the ratio, the profit ratio is determined separately. Profit ratio जो है वो सेपरेटली डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, नहीं प्रॉफिट को जो है आपस में बांट दिया जाता है, सेपरेट कर दिया जाता है। यहाँ पर जो है एक गिवन रेशियो होता है पर्टिकुलर और उसी रेशियो में हर साल बिजनेस का प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। Preparation of accounts, कौन कौन से अकाउंट बनाए जाएंगे, कैसे कैसे, देखिए। The accounting of the joint venture is done on the closure of the venture and how and however for joint venture to be carried on for more than one year, interim accounts can be prepared. अभी जैसे हम लोगों ने बात किया कि जॉइंट वेंचर का जो अकाउंटिंग है ये आपका work complete at the at the time of completion of the work, जैसे ही काम कंप्लीट होता है तब अकाउंट बनाया जाएगा। लेकिन अगर वो एक साल से ज़्यादा का है तो इंटरिम अकाउंट बनाया जाएगा और at the end of the financial year इसको क्लोज भी किया जाएगा, प्रॉफिट होगा तो डिस्ट्रीब्यूट भी किया जाएगा, लॉस होगा तो वो भी डिस्ट्रीब्यूट होगा। लेकिन पार्टनरशिप के केस में जो है ये प्रिपेयर किया जाता है हर फाइनेंशियल ईयर के एंड में अकाउंटिंग वगैरह। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट का क्या बात है, any one of the method can be used among the four method prescribed. Joint venture को ऑपरेट, रेगुलेट, कंट्रोल, मैनेजमेंट सब चीज़ करने के लिए जो अकाउंटिंग है वो अकाउंटिंग करने के लिए चार अलग अलग मेथड हैं, कोई सा भी मेथड हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन पार्टनरशिप के बिजनेस में जो है सिर्फ एक ही कॉमन अकाउंटिंग मेथड है जो कि हर तरह के पार्टनरशिप बिजनेस में अप्लाई होता है। Drawing of bills of exchange, यहाँ जो है बिल्स ऑफ एक्सचेंज यानी बिल्स रिसीवेबल, बिल्स पेबल आप जो सुने हैं, तो one coventurer can draw a bill bill of exchange on other coventurer. एक कोवेंचरर दूसरे कोवेंचरर पर बिल ऑफ एक्सचेंज यानी बिल्स ड्रॉ कर सकता है, ड्रॉयर बन सकता है, दूसरे को ड्रॉई बना सकता है। लेकिन ऐसे पार्टनरशिप के केस में जो है बिल का एक्सचेंज नहीं होता है, ना कोई एक पार्टनर पर बिल ड्रॉ कर सकता है, ना कोई एक पार्टनर अपने पर बिल ड्रॉ करवा सकता है, ना ड्रॉअर ना drawee. Place of accounting, accounting का प्लेस क्या है? It can be done on one place on several places in books of coventurers. ये या तो एक कोवेंचरर के खाते में सारा बुक्स ऑफ अकाउंट को एंटर कर लिया जाए, या जितने भी कोवेंचरर है सबके खाते में बुक्स ऑफ अकाउंट का एंट्री किया जाए, ट्रीटमेंट अकाउंटिंग का ऐसा हो सकता है। लेकिन पार्टनरशिप के बिजनेस में ऐसा नहीं है। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट जो है वो पार्टनरशिप फर्म का जो कोई अगर हेड ऑफिस होगा तो वहीं किया जाएगा, एक जगह बुक्स ऑफ अकाउंट का एंट्री वगैरह ट्रीटमेंट सारा कुछ होगा। स्पेसिफिक एक्ट, जॉइंट वेंचर के लिए कोई स्पेसिफिक एक्ट नहीं है इस बिजनेस को चलाने के लिए, इसलिए इनडायरेक्टली जो है वो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के अकॉर्डिंग ही चलता है। लेकिन पार्टनरशिप फर्म का अपना एक सेपरेट एक्ट है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, आपने पढ़ा होगा क्लास 12 में भी। लिमिटेशन एंड लाइबिलिटीज, लिमिटेशन भी कुछ है। The co-venturer can limit their liability by mutual agreement. इनका जो लाइबिलिटी है को वेंचरर्स का, इनका एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से, म्यूचुअल अग्रीमेंट से इनका लाइबिलिटी डिसाइड होता है, वो लिमिट डिसाइड हो जाता है।
पार्टनर्स का जो लाइबिलिटी होता है वो अनलिमिटेड होता है और इसीलिए तो इस अनलिमिटेड लाइबिलिटी के डिमेरिट को ख़त्म करने के लिए एलएलपी बनाया गया था, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप इन 2008 में बनाया गया था। आइए अब हम लोग बात करते हैं difference between joint venture and consignment. तो जॉइंट वेंचर का बिजनेस तो आपको पता ही है, अभी हम लोग कर ही रहे हैं कि दो या दो से ज़्यादा लोग मिल करके एक पर्टिकुलर वर्क को करने के लिए जो एक उपक्रम, जो एक वेंचर स्टार्ट करते हैं, एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, जिसको टेम्पररी पार्टनरशिप भी कह सकते हैं अगर स्टार्ट करते हैं करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं जॉइंट वेंचर। प्रॉफिट वगैरह आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, इनका कोई अपना एक्ट होता नहीं है। लेकिन कंसाइनमेंट जो है, कंसाइन इसमें बिजनेस का कोई मालिक वगैरह नहीं होता है। कंसाइनमेंट में क्या है, कंसाइनमेंट में एक कोई एक बिजनेस का मालिक होता है और वो गुड्स को जो है भेजता है, दूसरी जगह सेंड करता है कंसाइनी को, उसको कंसाइनी बोलते हैं अपने एजेंट को, उसको गुड्स सेंड करता है। या बिजनेस का मालिक जो है कंसाइनर है और ये बिजनेस जो है कंटिन्यू रेगुलर कंटिन्यूअस बेसिस पर चलता ही रहता है। तो कंटिन्यूअस यहाँ पर जो है कंसाइनर बिजनेस का मालिक है और कंसाइनी बस एजेंट है। लेकिन यहाँ कोवेंचर सारे जो है सारे मिलकर के बिजनेस के मालिक है, क्योंकि सब लोगों ने मिलकर बिजनेस में पैसा लगाया है। आइए अब आगे चलते हैं। तो जॉइंट वेंचर क्या है, तो दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर के एक टेम्पोररी बिजनेस करते हैं, रिस्क को और आपस में जो है कंबाइन कर ले, रिस्क को आपस में जो है बेयर करते हैं, कंबाइंड रिस्क इनका होता है, इसको जॉइंट वेंचर कहते हैं। जबकि कंसाइनमेंट क्या है, when the principal of his own risk, principal यानी प्रधान व्यक्ति जो होता है, and ownership transfer goods for the purpose of sale is termed as consignment. तो गुड्स को सेल करने के पर्पस से कंसाइनमेंट का बिजनेस स्टार्ट किया जाता है। कंसाइनी को दूसरी जगह जो है अपॉइंट किया जाता है जहां पर गुड्स सेल करना चाहते हैं आप। ओनरशिप का बात करें तो सारे के सारे जो कोवेंचरर्स है वो बिजनेस के मालिक ओनर होते हैं। यहाँ पर जो है बिजनेस का जो प्रिंसिपल कंसाइनर है, जो मालिक है वो कंसाइनर है, कंसाइनी तो बस माल बेचता है, वो एजेंट है। पार्टीज का बात करें तो जितने भी कोवेंचरर यहाँ पर इन्वॉल्व हैं सारे के सारे मालिक है, हो सकते हैं दो या दो से ज़्यादा कोवेंचर हो सकते हैं। यहाँ दो ही पार्टीज होते हैं, एक कंसाइनर और एक कंसाइनी। कंसाइनर बिजनेस का मालिक है, कंसाइनी बिजनेस के लिए एजेंट है एक तरह का। स्कोप क्या है, joint venture can be conducted for any legal business. Joint venture जो है किसी भी लीगल बिजनेस के लिए जो है वो अप्लाइड किया जा सकता है। और कंसाइनमेंट जो है only movable goods are considered. ये जहाँ पर मूवेबल गुड्स है कंसाइनमेंट उसी के लिए होगा। जैसे यहाँ अगर आपको अपार्टमेंट बनाना है तो अपार्टमेंट आप यहाँ से दूसरी जगह नहीं बनवा सकते हैं। अपार्टमेंट को आप कहाँ से ट्रांसफ़र करेंगे? अपार्टमेंट तो कोई गुड्स नहीं है कि यहाँ से आप भेजेंगे और वहाँ पर वो बेचेगा, सेल करेगा। तो जो मूवेबल गुड्स है, जिसको एक जगह से दूसरी जगह हम लोग मूव कर सकते हैं, जिसमें ड्यूरेबिलिटी है, ऐसे ही गुड्स का बिजनेस होता है कंसाइनमेंट में।
स्टेबिलिटी का बात करते हैं तो ये एक तरह का टेम्प्रेरी बिजनेस होता है, इसमें कोई स्टेबिलिटी वगैरह नहीं होता है। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव होता है, विशेष एक उद्देश्य होता है, जब फुलफिल हो गया तो ये खत्म, बिजनेस कंप्लीट। कंसाइनमेंट का बिजनेस जो है ये कंटिन्यू चलता ही रहता है, ये एक तरह का बिजनेस है, खरीदना बेचना काम चलता ही रहता है। रिस्क एंड लाइबिलिटी का बात करें तो risk and liability joint venture business में जो है borne by all, B O R N E, borne, ये बॉर्न नहीं है बोर्न है, तो बॉर्न यानी सहन करना, रिस्क को जो है सब लोग मिलकर सहन करते हैं। यहाँ पर जो है रिस्क को जो है सिर्फ कंसाइनर ही वहन करेगा, क्योंकि कंसाइनर बिजनेस का मालिक है, कंसाइनी को रिस्क से कोई लेना देना नहीं है। वो जितना का माल बेचेगा, सेल करेगा, उसको कंसाइनी को उस पर बस कमीशन चाहिए होता है। म्यूचुअल रिलेशनशिप, यहाँ जितने भी को कोवेंचरर्स हैं इनके बीच में पार्टनरशिप के जैसा रिलेशन होता है, सारे आपस में जैसे पार्टनर होते हैं पार्टनरशिप बिजनेस में, वैसे ही कोवेंचरर्स यहाँ पर आपस में कोवेंचर के रिलेशन होते हैं। कंसाइनमेंट के बिजनेस में कंसाइनर कंसाइनर बिजनेस का प्रिंसिपल यानी ओनर होता है, कंसाइनी एक एजेंट होता है, बस वो माल सेल करता है, कमीशन मिलता है उसको। राइट्स एंड ड्यूटीज़ का बात करें तो सारे जो कोवेंचरर्स हैं इनका आपस में जो राइट्स एंड ड्यूटीज़ हैं वो इक्वल होते हैं, ये बात म्यूचुअल अग्रीमेंट में वो लिखे रहते हैं अपने साथ में। कंसाइनर जो है ये बिजनेस का ओनर है और कंसाइनी जो है, इन दोनों का राइट्स एंड ड्यूटीज़ क्या है, तो जितना भी राइट्स एंड ड्यूटीज़ है वो कंसाइनर का है, liabilities of each of them, तो दोनों का दोनों का जो है इसमें लाइट लाइबिलिटीज़ है, दोनों का राइट्स है अलग अलग ढंग का है, लेकिन कंसाइनमेंट के बिजनेस में। अरेंजमेंट ऑफ फंड्स, यहाँ जितने भी कोवेंचर्स होते हैं सारे के सारे कोवेंचरर्स जो है मिस मिल करके जो है ये अरेंज करते हैं, पैसा अरेंज करते हैं कैपिटल के नाम पर। कंसाइनर जो है ये अरेंजमेंट करता है गुड्स का, कंसाइनमेंट का बिजनेस करने के लिए, अरेंज उसी को करना है क्योंकि बिजनेस का ओनर है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट, ये प्री डिटरमाइंड रेशियो होता है और उसी रेशियो में ये आपस में प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। कंसाइनमेंट में प्रॉफिट का जो है कोई लेना देना नहीं है, जितना भी प्रॉफिट होगा बिजनेस का उसका जो मालिक यानी ओनर है यानी कंसाइनर है, सारा प्रॉफिट जो है वो कंसाइनर का ही होता है, माना जाता है। Relationships of the principal and agent, तो कोवेंचरर्स जो है यहाँ पर सब आपस में कोवेंचरर्स हैं सारे के सारे, यहाँ कोई प्रिंसिपल एंड एजेंट नहीं है। और अगर आप कहें तो सारे एक दूसरे के लिए प्रिंसिपल हैं और सारे एक दूसरे को की कोवेंचर्स के लिए एजेंट भी हैं। यहाँ पर जो है कंसाइनर जो है वो बिजनेस का जो है प्रिंसिपल होता है और कंसाइनी जो है वो बिजनेस का एजेंट होता है। चीज़ें यहाँ पर फिक्स है। पेमेंट ऑफ कंसाइन कमीशन, यहाँ पर generally commission is not paid to any coventurer in joint venture. Joint venture में कमीशन वगैरह जैसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। कंसाइनमेंट के बिजनेस में जो है जनरली कंसाइन कंसाइनी को जो है कमीशन पे किया जाता है उसके सेल्स पर। कंसाइनी एक तरह का एजेंट है, कितना माल उसने सेल कराया उस सेलिंग वैल्यू पर उसको कमीशन दिया जाएगा, प्री डिटरमाइंड जो होता है।
Sending of account sale, sending of account sale, account sale जो है ये जो टर्म है ये आपका कंसाइनमेंट बिजनेस का है। कंसाइनी कितना माल सेल किया, कितने खर्चों का पेमेंट किया, उसका डिटेल लिख करके लिखित एक documentary evidence as a send कर देता है कंसाइनर को, उसको अकाउंट सेल बोलते हैं। तो अकाउंट सेल यहाँ बनाना होता है, कंसाइनी बनाता है और कंसाइनर को सेंड कर देता है सारा कुछ काम करने के बाद। यहाँ अकाउंट सेल जैसा कोई डिटेल नहीं होता है क्योंकि यहाँ सारे कोवेंचर आपस में पार्टनर्स जैसे हैं और सेल वगैरह आपस में ट्रांजैक्शन वगैरह सबको पता ही रहता है, तो यहाँ कोई ऐसा अकाउंट सेल वाला कॉन्सेप्ट नहीं डेवलप है, नहीं होता है। नंबर ऑफ पर्सन्स, यहाँ पर जो है आ, कम से कम दो पार्टनर्स होने चाहिए और मैक्सिमम नंबर्स के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कितना भी हो। यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो है सॉरी मिनिमम टू पार्टनर्स होने चाहिए, सॉरी ये तो कंसाइनर का बिजनेस है तो यहाँ पर कोई पर्सन का बात करें तो दो ही है, एक कंसाइनर है, एक कंसाइनी है, और यहाँ तो भाई मैक्सिमम अनलिमिटेड है। डिसोल्यूशन का बात करें तो जॉइंट वेंचर जो है फर्म ही अपने आप इटसेल्फ डिसॉल्व हो जाता है, fulfilment of objectives of the functions of joint venture. जैसे ही इनका काम पूरा हो जाता है, फंक्शन कंप्लीट हो जाता है, तो फर्म अपने आप डिसॉल्व हो जाता है। यहाँ डिसोल्यूशन वगैरह अब कोई बात नहीं है, यहाँ का जो बिजनेस है वो कंटिन्यू चलते रहता है। कंप्लीशन ऑफ वन कंसाइनमेंट, फिर दूसरा कंसाइनमेंट होता है, तो बिजनेस कंटिन्यू चलता ही रहता है। गवर्निंग एक्ट का बात करें तो ये जॉइंट वेंचर का जो बिजनेस है इनडायरेक्टली ये पार्टनरशिप एक्ट 1932 के अकॉर्डिंग चलता है और यहाँ पर जो है ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में जो लॉ ऑफ एजेंसी का जो एक्ट है वो एक्ट यहाँ पर फॉलो किया जाता है। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट का अगर हम लोग बात करें तो चार अलग अलग मेथड है अकाउंटिंग का लेखा जोखा ट्रीटमेंट करने के लिए। यहाँ पर बस एक ही मेथड है, उसी से सारा अकाउंटिंग ट्रीटमेंट वगैरह किया जाता है। चलो, तो ये फर्स्ट पेज में हम लोगों ने इतना ही देखा, फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आइए अब हम लोग आगे चलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे अब हम लोग बात करेंगे types of joint venture. Joint venture के जो है चार अलग अलग टाइप हैं, चारों में से कोई भी टाइप, कोई सा भी मेथड के अकॉर्डिंग बुक्स ऑफ अकाउंट जो है मेंटेन किया जा सकता है कोई भी जॉइंट वेंचर में। तो ये जॉइंट वेंचर का टाइप अलग अलग है, ये बोलना ठीक नहीं रहेगा। जॉइंट वेंचर के अंदर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट, अकाउंटिंग करने के अलग अलग टाइप्स हैं या अलग अलग मेथड हैं। तो अकाउंटिंग के ट्रीटमेंट के बेसिस पर चार मेथड हम लोग कह सकते हैं। पहला मेथड when one, पहला मेथड में when only one co venturer maintains books of account. पहला मेथड कहता है कि जब एक ही को वेंचरर जो है पूरे जॉइंट वेंचर का बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करेगा। मान लेते हैं कि जॉइंट वेंचर में तीन को वेंचरर हैं, ए बी और सी, तो ए जो है वो बी सी के लिए और पूरे फर्म के लिए जो है वो अकेला जो है एंट्री वगैरह अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करेगा, या बी जो है वो पूरे बिजनेस के लिए करेगा, या सी ट्रीटमेंट करेगा, अकाउंटिंग का वो काम करेगा। तो एक ही को वेंचरर पूरे बिजनेस का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट का काम करेगा।
इस मेथड के अंदर में अगर हम लोग बात करें तो छब्बीस, छब्बीस जर्नल एंट्रीज हम लोग को देखना है। यहाँ दो अकाउंट बनाए जाते हैं, एक जॉइंट वेंचर अकाउंट और को एक को वेंचर अकाउंट, दो अकाउंट बनेगा। दूसरा होता है when all the co venturers maintains books of account, जहां पर सारे के सारे को वेंचरर, जैसे मान लिया तीन अगर को वेंचरर है ए बी सी, तीनों ही बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करेंगे अपनी अपनी जगह। ए भी एंट्री करेगा, बी भी अपनी जगह करेगा, सी भी अकाउंट मेंटेन करेगा, तीनों करेंगे। इसके अंदर 21 जर्नल एंट्रीज है, दो अकाउंट बनाने होते हैं, जॉइंट वेंचर अकाउंट और अदर को वेंचरर अकाउंट। अदर को वेंचर अकाउंट जैसे ए बी सी अगर मान लेते हैं है, तो ए जो है वो बी अकाउंट बनाएगा और सी अकाउंट ओपन करेगा, दो अकाउंट ओपन करेगा। बी अगर बना रहा है तो बी अपने यहाँ जो है अपना अकाउंट नहीं ओपन करेगा, ए का और सी का अकाउंट ओपन करेगा। ऐसे सी अपने यहाँ अपना अकाउंट नहीं ओपन करेगा, बी का और ए का अकाउंट ओपन करेगा। तो ये हो गया। तीसरा कहते हैं कि when separate set of books is maintain, separate set of books, अलग अलग सेट ऑफ बुक्स को मेंटेन किया जाएगा, अलग अलग बुक्स होंगे। यहाँ 24 जर्नल एंट्रीज होंगे, तीन अकाउंट बनाया जाता है, एक तो जॉइंट वेंचर अकाउंट, फिर को वेंचरर्स अकाउंट और तीसरा जॉइंट बैंक अकाउंट बनाना पड़ेगा, बैंक अकाउंट जैसा ही बनता है। चौथा जो मेथड है, fourth method, when each co venturer maintains books of account, जहां पर कि सारे को वेंचरर्स जो है वो बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करते हैं। यहाँ पर क्या है, चारों के चारों बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं, और यहाँ पर जो है फर्स्ट वाले में यहाँ पर जो है वो सिर्फ एक जो है को वेंचर एंट्री कर रहा है, और सेकंड वाले में क्या है, all the co maintain the books of account, ये सारे के सारे यहाँ पर तो कर रहे हैं लेकिन अलग अलग कर रहे हैं, अपना मतलब सारे मिल के कर रहे हैं। यहाँ सब लोग कर रहे हैं लेकिन अपना अपना कर रहे हैं, अलग अलग सब लोग अपना अपना बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं। तो ये बहुत कम चलता है। इसमें 16 जर्नल एंट्रीज है, दो अकाउंट बनाने होते हैं, मेमोरेंडम जॉइंट वेंचर अकाउंट और joint venture with other co ventures account. ये मेथड हो गया। चलिए तो आज अब हम लोग डिटेल में बात करेंगे फर्स्ट मेथड का, when only one co venturer maintains books of account, जब सिर्फ एक ही को वेंचरर जो है बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करेगा। इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। All the co-venturers of the joint venture business hands uh, hand over all the trading, managerial and uh, accounting related functions to one co-venturer. इसके अंदर क्या है कि जितने भी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है, अकाउंटिंग होल्ड अकाउंटिंग होल्डिंग्स है, मैनेजरियल जो भी काम है, ट्रेडिंग के जो काम है, सारे को वेंचरर्स जो है एक पर्टिकुलर जॉइंट को वेंचर को जो है वो सौंप देते हैं, उनको डिप्यूट कर दिया जाता है, तो वही करता है। तो सारे नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही को वेंचरर जो है बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करेगा, अकाउंटिंग एंट्रीज वगैरह करेगा। This co venturer actively operates all the functions of joint venture, और यही जिसको अपॉइंट किया गया है, सब लोगों ने डिसाइड किया कि इसको बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह करना है, वो बुक्स ऑफ अकाउंट को मैनेज करेगा, सब कुछ करेगा, फंक्शन वगैरह को वही ऑपरेट वगैरह सब करेगा। All the other co-venturers transfer their share of capital to the particular co-venturer. जितने अलग अलग जितने भी जो कोवेंचरर हैं, ये लोग सब लोग अपना जो बुक्स ऑफ अकाउंट, ये लोग सारे जो है अपना कैपिटल वगैरह जो है उसी पर्टिकुलर कोवेंचरर को ट्रांसफ़र कर देगा। The co the the co venture the co-venturer purchases and sells the goods, make all the business payments and maintains books of accounts of joint venture. तो ये जितने भी कोवेंचरर्स हैं, ये जो पर्टिकुलर कोवेंचर है ये क्या करेगा, बिजनेस का जितना भी गुड्स जो सेल करना है, बाय करना है, जितना भी पेमेंट रिसीव करना है, पेमेंट मेड करना है, पेमेंट करना है, मतलब सारा का सारा यही कोवेंचरर करेगा। This co-venturer is entitled to receive commission on activities of purchase and sale, remuneration, uh, additional profit for his services. और ये जो पर्टिकुलर जो कोवेंचरर है जिसको हम लोगों ने अपॉइंट किया, सारे कोवेंचर ने मिलके कि यही बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करेगा, ऑपरेशन, बिजनेस का ऑपरेशन मैनेजमेंट भी देखेगा, ट्रेडिंग भी करेगा, बाय सेल पेमेंट रिसिप्ट सब काम करेगा। तो उसको जो है जॉइंट वेंचर के जो फर्म है उसके तरफ से उस पर्टिकुलर कोवेंचरर को कमीशन मिल सकता है, कुछ एडिशनल प्रॉफिट मिल सकता है, रेमुनरेशन यानी पारिश्रमिक अलग से कुछ दी जा सकती है, नहीं भी दिया जा सकता है, लेकिन जनरली ऐसे कोवेंचर को मिलता है। अब जर्नल एंट्री का हम लोग बात कर ले तो फर्स्ट मेथड में देखिए 26 एंट्रीज है, है ना, 26 जर्नल एंट्रीज है। लेकिन ये 26 जर्नल एंट्री देख करके आप घबराइए मत, क्योंकि किसी भी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो है मैक्सिमम मैंने देखा है 10 से 12 ही एंट्रीज करने होते हैं। ये 26 एंट्रीज जो है ये मैक्सिमम एंट्रीज है और किसी भी क्वेश्चन में इतना एंट्रीज आपको नहीं करना है, वो 10 से 12 एंट्रीज ही मैक्सिमम आपको करने होते हैं। लेकिन सारा एंट्रीज हम लोग को सीखना तो होगा। आइए, पहला एंट्रीज है when cash contributed by other coventurer. किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए पैसे हम पहले हम लोग कैश कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, यानी कैपिटल लगाना पड़ता है, पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो पहले हम लोग जो बिजनेस करते थे तो क्या करते थे, कैश या bank account debit to capital. यहाँ क्या होगा, बाकी सारे कोवेंचरर जो है वो पैसा किसको दे देंगे, इस कोवेंचर को दे देंगे, और वही एंट्री कर रहा है तो वो एंट्री करेगा bank account debit to other co-venturer account. जैसे ए से पैसा मिला है तो टू एज अकाउंट ऐसा, तो bank account debit to other co-venturers account, A से मिले बी से मिले, क्योंकि एंट्री वगैरह सी कर रहा है तो। For goods given in joint venture from his own stock, अगर वो जो कोवेंचर एंट्री कर रहा है, अगर वो पट, अपने स्टॉक से कोई सामान जो है अगर वो जॉइंट वेंचर के बिजनेस में लगाता है तो इसके लिए हम लोग एंट्री करेंगे joint venture account debit to purchases account, यानी कुछ माल कुछ सामान हमारे बिजनेस में आया है, परचेज किया हम लोगों ने, ऐसा एंट्री हम लोग करेंगे।
इसके बाद है when goods purchased for cash for joint venture business. जब भी देखिए हम लोग जब पेमेंट करेंगे तो टू बैंक तो होगा ही, लेकिन बिजनेस के लिए हम लोग चाहे गुड्स खरीदें, एक्सपेंसेस का पेमेंट करें या फिर कोई एसेट्स परचेज करें, हमेशा हम लोग जॉइंट वेंचर को डेबिट करेंगे। तो joint venture account debit to bank account. ऐसे ही जब गुड्स हम लोग क्रेडिट में परचेज करेंगे बिजनेस के लिए तो फिर joint venture account debit to suppliers account, और कैश खरीदेंगे तो joint venture account debit to bank account. ऐसे ही for purchases of goods by other coventure for joint venture business. अभी हम लोगों ने देखा जो कोवेंचर जो एंट्री वगैरह कर रहा है उसी ने खरीदा। अब हम लोग एंट्री कर रहे हैं एंट्री नंबर फाइव कि दूसरा मान लेते हैं ए जो है हमारा जो कोवेंचरर है उसको अपॉइंट किया गया है, वही एंट्री करेगा मेनली, बस बाकी लोग नहीं करेंगे। तो अगर ए के अलावा बी या सी के द्वारा अगर गुड्स परचेज किया गया है बिजनेस के लिए तो क्या एंट्री करेंगे, तो joint venture account debit to other coventurers account, यानी यहाँ पर टू लिख देंगे सी टू बी ऐसा, क्योंकि बाद में हिसाब करेंगे ना तो उसको भी हम लोगों ने क्रेडिट कर दिया है, क्योंकि इनडायरेक्टली उसने पैसा लगा दिया है और हिसाब जब फाइनली करेंगे तो उसको पैसा दे देंगे, ऐसा है। चलो जी, for expenses paid by himself, अगर इसने पेमेंट किया है मिस्टर ए जो कि एंट्री वगैरह कर रहा है उसी ने अगर पेमेंट किया है किसी भी तरह खर्चा जो जॉइंट वेंचर का है, तो joint venture account debit to bank account. ऐसा खर्चा अगर दूसरे कोवेंचर के द्वारा किया गया है तो joint venture account debit to coventure account, B या सी जो भी हो। अगर कोई गुड्स सेल किया गया है तो पैसा आ जाएगा तो bank account debit to joint venture account, ठीक है। यानी कोई भी एक्सपेंसेस वगैरह होगा तो जॉइंट वेंचर को डेबिट करना है, कोई इनकम गेन अगर होगा तो जॉइंट वेंचर को क्रेडिट करना है। जॉइंट वेंचर अकाउंट फाइनली हम लोग बाद में लास्ट में बनाएंगे। जॉइंट वेंचर अकाउंट बना करके हम लोग बिजनेस का प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करते हैं। जॉइंट वेंचर अकाउंट जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जैसा ही है, जो हम लोग को प्रॉफिट या लॉस बताता है। आगे देखिए entry number nine, for sale of goods on credit. जब उधार में माल बेचेंगे तो फिर customers account debit to joint venture, cash में माल बेचेंगे तो फिर कैश या फिर bank account debit to joint venture. Ten, for sale of goods by other coventurer on cash और क्रेडिट, दूसरे कोवेंचर के द्वारा अगर गुड्स सेल किया गया है तो फिर अदर कोवेंचर को हम लोग डेबिट करेंगे, क्योंकि फर्म यानी जॉइंट वेंचर उससे पैसा लेगा तो उसको हम लोग डेबिट कर देंगे फिलहाल। तो अदर कोवेंचर यानी बी अगर है तो बीज अकाउंट डेबिट कर देंगे और to joint venture account, cash हो तो भी क्रेडिट हो तो भी, क्योंकि हिसाब किताब किससे किसके सर पर चढ़ा देना है, उस कोवेंचरर यानी बी के माथे चढ़ा देना है, क्योंकि उसी ने अगर सेल किया है तो, क्योंकि फर्म तो उससे लेगी, जॉइंट वेंचर का बिजनेस तो उससे लेगा, कैश में बेचा हो या क्रेडिट में बेचा हो। Eleven, for commission on sales और सैलरी चार्ज फॉर हिमसेल्फ। अब ये जो कोवेंचरर है जो एंट्री वगैरह कर रहा है, क्योंकि एक ही पर्सन यहाँ एंट्री करेगा तो उसको कमीशन चाहिए होता है, तो उसको कमीशन या सैलरी जो मिलेगा फर्म की तरफ से, तो जॉइंट वेंचर के लिए तो एक तरह का खर्चा है। जब भी एक्सपेंसेस होगा, एसेट खरीदेंगे, गुड्स खरीदेंगे, जब भी पैसा जाएगा, जब भी खर्चा होगा तब तब जॉइंट वेंचर डेबिट। तो कमीशन सैलरी जा रहा है फर्म से तो joint venture account debit to commission salary जो भी हो।
For commission on sales और salary charge by other coventure, ऐसा भी हो सकता है कि दूसरे यानी अदर कोवेंचर के द्वारा सैलरी या कोई रेमुनरेशन अगर चार्ज कर दिया जाए तो भी जॉइंट वेंचर के लिए खर्चा है, तो joint venture account debit to other coventurer, और अगर अपने लिए अगर वो कोवेंचर ले रहा है, वो ले रहा है तो joint venture account debit to salary या कमीशन। थर्टीन में फॉर रिसीविंग कैश और bills receivable from other coventurer, दूसरे कोवेंचरर के द्वारा, अदर कोवेंचर के द्वारा अगर किसी तरह का कोई अगर कैश रिसीव हो रहा हो, बैंक के थ्रू पैसा रिसीव हो रहा हो या बिल्स ऑफ एक्सचेंज यानी बिल्स रिसीव हो रहा हो तो उसको डेबिट कर लेंगे और टू अदर कोवेंचर उसका नाम लिख लेंगे, टू बी या सी जो भी हो, जो आएगा जॉइंट वेंचर बिजनेस में उसको डेबिट कर लेंगे, चाहे वो बिल्स रिसीवेबल हो या बैंक हो, और क्रेडिट कर देंगे टू अदर कोवेंचर्स अकाउंट। ये तो अकाउंटिंग का भी रूल है, क्रेडिट द गिवर, क्रेडिट कर देंगे। Entry number fourteen, for receiving cash और bills receivable from customer. Customer से जब रिसीव करेंगे तो बैंक या bills receivable account debit to customer account, debit what comes in, तो बैंक या बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट और to customer account credit the giver हो गया। For discounting the bill, bill जो है वो अगर हम लोग समय से पहले पैसा चाहते हैं तो बैंक में जाकर डिस्काउंट कराना होता है, आप पढ़े होंगे क्लास इलेवन में, तो दस हज़ार का बिल है, बैंक में जाकर डिस्काउंट करा रहे हैं टाइम मतलब before the time of maturity, तो बैंक ने क्या किया, दस हज़ार का बिल तो रख लिया, नौ हज़ार आठ सौ आपके खाते में डाल दिया, दो सौ रुपये डिस्काउंटिंग चार्जेस काट लिया। ऐसे टाइम में हम लोग एंट्री करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट नौ हज़ार आठ सौ रुपया और डिस्काउंट चार्जेस जो है वो दो सौ रुपया कट गया, बिजनेस के लिए लॉस है, एक्सपेंसेस है, और टू बिल रिसीवेबल चला गया आपका, ये मान लो दस हज़ार का बिल है, तो ये एंट्री करना होगा। आगे देखिए, when cash received and discount allowed to customer, मान लो कि कस्टमर को हम लोगों ने पाँच हज़ार रुपये का माल बेचा था और जब वो पेमेंट कर रहा है तो हम लोगों ने उसको दो सौ का डिस्काउंट भी दे दिया, तो ऐसे केस में चार हज़ार आठ सौ रुपया हो गया, तो बैंक अकाउंट डेबिट चार हज़ार आठ सौ, जो डिस्काउंट हम लोग देंगे बिजनेस के लिए लॉस है या एक्सपेंसेस है, उसके लिए जॉइंट वेंचर अकाउंट डेबिट और टू कस्टमर अकाउंट पाँच हज़ार रुपया, इस तरह का एंट्री पास करना होगा। अगर बिजनेस में कोई पैसा जो उधार में बेचा था अब डूब गया है तो बिजनेस के लिए लॉस है, जब जब लॉस तो फिर जॉइंट वेंचर डेबिट, तो joint venture account debit to bad debt account. Bad debt यहाँ क्रेडिट है तो आप इसको इनकम या गेन मत समझ लेना, इस बैड डेट को हमेशा डेबिट आइटम होता है क्योंकि लॉस है, इस बैड डेट को हम लोगों ने ट्रांसफर कर दिया है जॉइंट वेंचर अकाउंट में, इसीलिए क्रेडिट दिख रहा है, हालांकि ये क्रेडिट नहीं है। Entry number eighteen, for acceptance, for acceptance given on bills, on bill of other coventurer. अगर किसी कोवेंचरर पर का बिल अगर हम लोग को एक्सेप्ट करना हो, मान लो पैसा अगर नहीं है अभी देने के लिए वेंचर को जॉइंट वेंचर की तरफ से, तो हम लोग उसका बिल एक्सेप्ट कर लेंगे, यानी लायबिलिटी है तो इसको बोलेंगे अदर कोवेंचर, जिसको देना था उसको हम लोग पे कर देंगे। तो बी को देना है मान लो, अपन तो ए है अभी, तो फिर अदर कोवेंचर यानी B's account debit to bills payable account, bills payable business के लायबिलिटी है फिलहाल।
आइए एंट्री नंबर 19, 18 एंट्री देख लिया हम लोगों ने, तो घबराना नहीं है, बस 8 से 10 एंट्री ही जो है वो आ, बार बार हम लोग देखते हैं, वो एंट्री पास करना होता है। 26 एंट्री तो मैक्सिमम है। For payment made to creditors और सप्लायर, सप्लायर को जब पेमेंट करेंगे तो supplier account debit to bank account पहले जैसा है। For discount received on payment, payment पर अगर डिस्काउंट रिसीव हो रहा है तो बिजनेस के लिए एक तरह का गेन या फायदा हो गया, इनकम गेन हो गया, तो जॉइंट वेंचर क्रेडिट हो जाएगा और डिस्काउंट कर देंगे हम लोग डेबिट। फिर वही बात कि डिस्काउंट को आप यहाँ डेबिट मत समझिए कि इनकम गेन को तो क्रेडिट करना होता है, डिस्काउंट को ट्रांसफर किया गया है जॉइंट वेंचर अकाउंट में, इसलिए डिस्काउंट डेबिट दिख रहा है और जॉइंट वेंचर क्रेडिट है। For unsold stock taken over himself, जो माल नहीं बिका और अब बिजनेस बंद होने को है, अनसोल्ड स्टॉक अगर कुछ रह गया और हिमसेल्फ अगर स्वयं खुद से जो है ये कोवेंचर यानी ए जो है अगर उसको टेक ओवर कर लेता है तो इसके लिए unsold stock account debit to joint venture account करना पड़ेगा। जब भी जॉइंट वेंचर में कुछ आता है तो डेबिट, जॉइंट वेंचर डेबिट, और जब जाता है तो joint venture credit. For unsold stock taken over other coventurer, अभी तो खुद से लिया था, टेक ओवर किया तो ये entry. For unsold stock taken over by other coventurer, other coventurer के द्वारा अगर ये टेक ओवर किया जाए तो क्या एंट्री होगा जी, तब तो other coventurers account debit to joint venture account हो जाएगा। अदर कोवेंचर को डेबिट कर लेंगे, ये अदर कोवेंचर से एक तरह कैपिटल से सेट ऑफ होगा, लास्ट में हम लोग देखेंगे कोवेंचर अकाउंट में, तो उसको डेबिट कर लेंगे और टू जॉइंट वेंचर अकाउंट कर लेंगे। फाइनल सेटलमेंट से में उसका पैसा इतना ही हम लोग काट लेंगे। फिर होता है when profit earned on joint venture, हम लोग अब लास्ट की तरफ पहुंच गए हैं। अब हम लोग जॉइंट वेंचर अकाउंट बनाएंगे। सारा कैलकुलेशन के बाद पता चला कि प्रॉफिट हुआ है, तो प्रॉफिट में तो आप जानते हैं when profit earned on joint venture, joint venture के बिजनेस में जब प्रॉफिट होगा तो हम लोग एंट्री करेंगे। जो भी मान लिया जाए कि दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है जॉइंट वेंचर के बिजनेस में, तो जो कोवेंचरर जो एंट्री कर रहा है मिस्टर ए, वो अपना पैसा रखेगा और बी और सी का पैसा जिसको ट्रांसफर कर देगा। तो टोटल दस हज़ार का प्रॉफिट हुआ है मान लेते हैं, तो जॉइंट वेंचर अकाउंट डेबिट करना पड़ेगा दस हज़ार से। अपना प्रॉफिट अपने पास वो मान लिया जिसके हिस्से में निकलता है तीन हज़ार, तो वो रख लेगा और बाकी अदर कोवेंचर्स को वो सात हज़ार रुपये यहाँ ट्रांसफर कर देगा। To A, to B, sorry to B और टू सी, मान लो यहाँ बी है और सी है तो अलग अलग करके हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। तो ये प्रॉफिट ट्रांसफर हो गया। लेकिन लॉस अगर हो तो इसका रिवर्स एंट्री कर देंगे, पीएल अकाउंट डेबिट कर देंगे और मान लो दस हज़ार का लॉस हुआ है तो अपने हिस्से में तीन हज़ार का लॉस, बाकी के सारे के हिस्से में सात हज़ार का लॉस और टू जॉइंट वेंचर दस हज़ार का इकट्ठे लॉस दिख रहा है। तो ये एंट्री, दो एंट्री और हम लोग करना है अब फाइनल सेटलमेंट के लिए। सारा कुछ करने के बाद जैसे आम बिजनेस में, कॉमन बिजनेस में हम लोग जॉइंट ये कैपिटल अकाउंट बनाते हैं आ, सारे पार्टनर्स का सेटलमेंट करने के लिए किसका कितना निकल रहा है फर्म की तरफ से पैसा, कौन लाएगा, कौन ले जाएगा, इसके लिए दो एंट्री। अगर को वेंचर का पैसा निकल रहा है जॉइंट वेंचर के बिजनेस की तरफ से तो उसको पैसा दे देंगे। मान लो बी को देना है पैसा तो बीज अकाउंट डेबिट कर देंगे टू बैंक अकाउंट। और अगर सी से पैसा लेना है तो फिर हम लोग को बैंक अकाउंट डेबिट फर्म में पैसा आ जाएगा और टू सीज अकाउंट ऐसा कर देंगे। तो ये रिवर्स एंट्री आपस में है, ठीक है। तो ये जो है आपका 26 एंट्रीज जो काफ़ी आसान है, आपको दिख रहा है 26 एंट्री, लेकिन कॉमन बिजनेस में जो हम लोगों ने एंट्री सीखा होता है वही एंट्री यहाँ रिपीट हो रहा है, कुछ नया नहीं है। चलो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब आगे लास्ट, अब हम लोग अकाउंट क्या ओपन करने वाले हैं। तो अलग-अलग जो जॉइंट वेंचर के बिजनेस में जो चार अलग-अलग जो मेथड हैं, अलग-अलग टाइप कह ले इसको अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करने के, तो इसके अलग-अलग अकाउंट के नंबर भी हैं, कहीं दो अकाउंट कहीं तीन अकाउंट बनाना होता है। तो इस मेथड के अंदर जो है हम लोगों को, अ, दो अकाउंट बनाना है, है ना, नेसेसरी अकाउंट। तो यहाँ हम लोग को दो अकाउंट बनाना है, एक तो जॉइंट वेंचर अकाउंट बनाना है और दूसरा को वेंचरर अकाउंट बनाना है। तो जॉइंट वेंचर अकाउंट जो है काफ़ी आसान है। जॉइंट वेंचर अकाउंट जो है एक तरह का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। अच्छा ये जो है ना, यहाँ ये डेट, अरे यार देखिए ये जो है ये आपका डेट कॉलम है, ये अमाउंट कॉलम है, और डेबिट साइड के लिए ये अमाउंट कॉलम तो है, ये डेट कॉलम जो है ना यहाँ पर है, वो डेट वाला जो कॉलम है ना वो, अ, क्रॉप करने से गलती से मेरे से कट गया, तो प्लीज़ आप इसको मैनेज कर लेना, इधर भी डेट कॉलम होगा, है ना। चलो जॉइंट वेंचर अकाउंट में डेबिट में क्या आएगा, क्रेडिट में क्या आएगा। तो जर्नल एंट्री में जहां जहां भी जॉइंट वेंचर डेबिट हम लोगों ने देखा था वो सारे आइटम जो है यहाँ डेबिट में आ जाएंगे, यानी all types of expenses, losses, all types of purchasing, चाहे वो एसेट्स का परचेजिंग हो या गुड्स का परचेजिंग हो, सब डेबिट में आएगा। क्रेडिट साइड में जो अनसोल्ड स्टॉक हो गया, जो हम लोगों ने सेल किया है, जो किसी भी तरह का इनकम हो, गेन हो फर्म के लिए, बिजनेस के लिए, वो क्रेडिट में आएगा। और लास्ट में जो है आ, क्या करेंगे, क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा होगा, बैलेंस अगर डेबिट में आएगा तो फिर प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा सारे कोवेंचर्स में, अगर डेबिट का टोटल ज़्यादा हो गया तो फिर लॉस, ये भी डिस्ट्रीब्यूट होगा सारे ही कोवेंचरर में। चलिए तो ये को जॉइंट वेंचर अकाउंट, तो वो पीएल अकाउंट जैसा हम लोग ट्रीट करते हैं, उससे प्रॉफिट एंड लॉस पता चलता है। दूसरा है ये को वेंचर अकाउंट, इसको हम लोग कैपिटल अकाउंट जैसा ट्रीट करते हैं, यानी को वेंचर से फर्म में कुछ भी मिल रहा है, फर्म को कुछ अगर मिल रहा है तो सबका एंट्री हम लोग क्रेडिट में करेंगे। जैसे को वेंचर कुछ पैसा लेकर के आता है, उसको कुछ कमीशन मिलने वाला है, तो अगर उसने कुछ फर्म के लिए अगर उसने कुछ अगर एक्सपेंसेस कर दिया है, इस सबको हम लोग क्रेडिट साइड में एंट्री कर लेंगे। फर्म की तरफ से उसको कुछ पैसा मिल रहा है तो सब क्रेडिट में एंट्री करेंगे। और डेबिट में हम लोग एंट्री करेंगे फर्म से उसको जो फर्म जो यानी जॉइंट वेंचर का जो बिजनेस है जो लेगा, यानी अगर उसने कुछ माल सेल कर दिया है, बिल्स पेबल अगर है, अनसोल्ड स्टॉक रह गया, लॉस अगर हो गया, ये सब फाइनल सेटलमेंट हम लोग कर लेंगे। क्रेडिट साइड का टोटल अगर है तो बैलेंस डेबिट में आएगा, यानी फर्म से उसको पैसा पे किया जाएगा। अगर डेबिट का टोटल ज़्यादा हो गया तो बैलेंस क्रेडिट में आएगा, यानी फर्म उससे पैसा मांगेगी कि भाई इतना पैसा लाओ, तुम्हारा घट रहा है फाइनल सेटलमेंट में। और ये सब लेन देन करके सारा सेटलमेंट हो जाएगा कंप्लीट। और इस तरह से हम लोग को जो ये दो ही अकाउंट बनाना है इस मेथड के अंदर में, हमारा फिर ये कंप्लीट हो जाएगा। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल में ये सारा नोट्स जो है मैं डाल दूंगा, लिंक जो है आपको इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के, आप वहां से देख सकते हैं। तो आज हम लोगों ने जॉइंट वेंचर का डिफरेंट चार मेथड देख लिया है और इसके अंदर में जो फर्स्ट मेथड है उसका हम लोगों ने 26 जर्नल एंट्रीज देखा है, दो अकाउंट बनाना सीख लिया है, कंसाइनमेंट और जॉइंट वेंचर का डिफरेंस हम लोगों ने देख लिया है और फिर जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप के बीच का भी डिफरेंस हम लोगों ने देख लिया। आज हम लोग इतना सब कुछ किया, आप अच्छे से सारा जर्नल एंट्री को समझ लें, अकाउंट को समझ लें और नेक्स्ट जो है वीडियो में, लेक्चर में जो है हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। तो आज हम लोग इतना ही करते हैं। आज का लेक्चर आप कैसा लगा, कितना आपको समझ में आया, अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।